गुड मॉर्निंग मैं आसुतोस रंजन टेक्निकल क्लासेज के ओनलाइन प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं और फोर समेस्टर मेकेनिकल इंजिनियरिंग में आपका मोस्ट बिलकम है फोर समेस्टर में आपको पढ़ना है मेजरमेंट अंट मेटरोलॉजी होता क्या है और दूसरा इस सबजेक्ट में हम लोग पढ़ेंगे क्या-क्या मतलब इसका सलेवस इसका है यह दोनों बातों पर आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं तो सबसे पहले जो आपका metrology word है, वो दो Greek word से मिल करके बना है, एक metro और दूसरा logy, metro का मतलब होता है, यहाँ पे मैं आपको लिक देता हूँ, एक Greek word है, Greek word है, Greek word है, Greek words है, एक आपका word जो आता है, वो आपका metro, metro, और दूसरा जो बड़ आता है logy, यह दो बड़ से मिल करके आपका metrology बना है, इसको जदी add करें और यहाँ पे हम आपको equal to दिखाएं, तो यह आपका क्या बनेगा, metrology, metrology, यह आपका subject है, metro का मतलब होता है, यह Greek word है, Greek में metro का मतलब जो होता है, measurement होता है, क्या होता है, measurement, और आपका logy का मतलब होता है, science, यह study भी आप कह सकते हैं, तो आपका metrology क्या हुआ, तो metrology, metrology कुछ नहीं है, metrology क्या हुआ, कि measurement of science is called metrology, मतलब मापने की विज्ञान को हम लोग क्या बोलते है, metrology बोलते है, अब मापना सब्द आया, मतलब measurement एक word आ रहा है, measurement का मतलब क्या होता है, measurement and metrology, पूरा subject का नाम है, जिसको metrology के नाम से सिर्फ पुकारा जाता है, ठीक है, चुकि measurement हम लोग पहले से भी जानते हैं, लेकिन measurement आप क्या समझते है measurement के बारे में, उसका हिंदी होता है मापना, मापने का मतलब क्या होता है, कि या standard चीज से compare करके आपको देखना है, कि ये आपका, जैसे standard चीज से हम compare कि एक मीटर, एक मीटर हमारे पास standard है, still rule में या किसी वी चीज में, उससे हम major करके देख रहे हैं, कि इसका क्या है, इससे ज़्यादा है, कितना ज़्यादा है, कितना कम है, एक आपको data analysis करने के लिए एक आपको numeric value मिलेगा, उसी चीज को हम लोग क्या बोलते हैं, आपका measurement हो गया, तो पूरा जो आपका subject हो गया, measurement and metrology, मतलब metrology का simple मतलब क्या हो गया, measurement of science, मतलब मापने का बिज्यान, को हम लोग क्या बोल रहे हैं, metrology बोलते हैं, हिंदी में इसको मापन बिज्यान भी कहा जाता है, ठीक है, अब measurement का मतलब आप समझ चुके हैं, Greek word है, metrology से मिल करके बना है, अब हम लोग बात करेंगे कि इसमें हम लोग को पढ़ना क्या है, तो टोटल पांच यूनिट आप लोग को इसमें पढ़ना है, पांच यूनिट में जो पहला यूनिट है, यह आपका measurement and metrology subject का नाम हुआ, पहला जो यूनिट है, उसमें पहले जो आपका 3 में पाहला unit में 1.1, 1.2 और 1.3, तीन तॉपिक, major topic दिया है, पाहला जो topic है वो आपका है introduction, introduction में आपको क्या समझना है, तो definition समझना है metrology का, कि metrology होता क्या है, types of metrology समझना है, scientific metrology क्या होता है, अलग लग तरह का जो metrology है उसके बारे में आपको जानना है दूसरा जो आपको जानना है कि आपका need of metrology क्या है, metrology की जरूरत क्या है, benefits क्या है, benefits आपका है कि आप एक बेहतर quality का product produce करने लगते हैं, जदी आपके पास metrology का ग्यान हो गया, तो आप जो manufacturing में जो parts manufacture कर रहें हैं उसमें आप एक बेहतर quality का product आप produce करिएगा, ठीक है, दूसरा जो है, ascribe को reduce करवा दिजेगा, ascribe मतलब जो फालतू आपका material waste हो जा रहा था, काटने में, पीटने में, आपके पास जदी metrology का ग्यान है, तो आप क्या किजेगा, metrology में ascribe जो निकल रहा है, जो फालतू कम समय में ज्यादा production आप देने लगेगा, ज्यादा product produce करने लगेगा, जिसके पास metrology का ग्यान है, तो यह आपका benefits है, इसके बारे में हम लोग जानेंगे, उसके बाद इसमें हम लोग term जानेंगे, term मतलब terminology है, कुछ-कुछ bud है, जिसके बारे में आपको जानना चाहिए, बड क्या है, दो बड आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, एक accuracy और एक precision, accuracy का मतलब क्या है, कि आपका target value के कितना नजदीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, accuracy बोलते है, accurate, जैसे हमको 10 mm का कोई चीज बनाना है, और 9.5 एक लड़का बनाया है, और 9.8 बना दिया है, तो आ हर बार जदी आप major कर रहे हैं, हर बार same value जदी आपको instrument प्रोवाइड कर रहा है, instrument हर बार आपको same value दे रहा है, तो मतलब वो instrument जो है precise instrument है, और एक कब संबब होगा, जब list count जादा, जितना जादा कम list count होगा, मतलब एक list count भी बड़ आ रहा है, terminology में, list count का मतलब क्या है, कि उस instrument को कम से कम आपने की छमता, जितना कम आपने की छमता होगा, उतना ही ज़्यादा हो precise होगा, और वही उसका list count होगा, जैसे simple हम लोग scale की जदी बात करें, तो scale से जदी आप कोई चीज मेजर कर रहे हैं, तो scale में 0.5 भी मेजर कर सकते हैं, 0.5 से छोटा आप measurement नहीं कर सक सकते हैं, तो यह आपका क्या हो गया, list count हो गया, 0.5 a scale का है, जिसको still rule भी कहते हैं, यह आपका precision समझ गये, accuracy समझ गये, list count समझ गये, उसी तरह से calibration है, उसी तरह से आपका calibration के बाद आपका क्या आता है, calibration है, readability है, sensitivity है, यह सब सब terminology है, और इसी terminology को आपको समझना है, ठीक है तो यह आपका पहला जो topic है, introduction, उसमें इस सारी बाते पर, बातों पे हम लोग चर्चा करेंगे, terminology पे और आपका definition बगेरा पे, दूसरा जो है, measuring instrument के बारे में जाना है, measuring instrument में हम लोग जो measurement करते हैं, उसमें हम लोग दो तरह का measurement करते हैं, एक आपका direct measurement होगा, दूसरा indirect measurement तो types of measurement जो होता है, वो आपका linear measurement होता है, angular measurement होता है, वो आपका comparative measurement होता है, खिक है, अलग अलग करना का measurement होता है, उसमें हम लोग बात करेंगे, जदि linear measurement मतलब सीधा सीधा मापना है, जैसे आपको height measure करना है, length measure करना है, depth measure करना है, width measure करना है, तो यह सब linear measurement में आएगा, angular measurement मे angle measure करना है, कोई cheese inclined है, उसमे angle measure करना है, तो मुकरूप से हम लोग को जो इसमे measuring instrument में जो हम लोग को बात करना है, वो 2 topic पे, 2 instrument है, एक आपका angular measurement करने वळा instrument, और linear measurement करने वाला instrument, यह 2 instrument के बारे में हम लोग को पढ़ना है, इसमें आपका क्या-क्या आजाएगा तो इसमें आपका आएगा पहला जो screw thread micrometer है जो यहाँ पे भी दिखाया गया है हम लोग कैसे reading लेते हैं कौन सा end field, spindle कौन है thimble कौन है, ratchet and stop का क्या काम है thimble पे ज़ो आपका marking किया हुआ है उसको हम लोग कैसे देखते हैं, main scale कौन है, frame क्या है, किस material का बना हुए, सारी बातों पर हम लोग चर्चा करेंगे, इससे measurement कैसे करते हैं, वही चीज़े यहां पर zoom करके दिखाया गया है, कैसे measurement कर रहा है, screw thread का measurement, उसके बारे में, यह आपका angular measurement करने के लिए bevel protector का इस्तेमाल की होंगे, protector जिससे angle measure करने का काम करते हैं, तो इसमें आपका दो गोई एक, आपका stop और blade लगा हुआ राता है, जिसके साहरे हम लोग बट करवा करके, यह जो आपका workpiece है, इस workpiece का हम लोग क्या निकालते हैं, workpiece का हम लोग निकाल सकते हैं कि कितना taper है, कितना degree के angle पे है, जैसे 90 degree पे match कर रहा है कि नहीं, यह बला angle निकालना चाहें, इधर बला, तो इस angle को भी हम लोग find out कर सकते हैं, यह आपका gauge है, तो gauge जो है, अलग-अलग type का gauge होता है, अलग-अलग type का gauge के सब type के बारे में पढ है, जैसे आपको ring gauge पढ़ना है, plug gauge पढ़ना है, snap gauge पढ़ना है, go और note go gauge पढ़ना है, different type का gauge है, उस सब gauge के बारे में, हम लोग filler gauge के बारे में पढ़ना है, हर तरह का gauge जो है, उस सब gauge के बारे में हम लोग पढ़ेंगे, यह आपका sign bar है, sign bar से भी हम लोग क्या निकालते हैं taper angle निकालने का काम करते हैं यह आपका क्या है slip gauge slip gauge का यहां पर block लगाया जाता है और दो roller लगा हो रहाता है यहां पर हम लोग workpiece को नीचे यहां पर fix करते हैं यह वाला workpiece को fix कर देंगे और यहां से आपका angle find out हो जाएगा कि कितना degree क्या है इसका surface जो है das açıl今天 से चर्चा करेंगे यह सारा जो है यह देखिए यह डोनों angular measurement का यह वाला भी angular measurement का यह आपका linear measurement का यह भी linear measurement का यह आपका comparative करने का compare करने का तो that measurement नहीं रहेता है compare करके आपको बताता है gauge तो gauge के कितना smooth है या कितना rough है तो उसमें आपका texture आता है primary texture, secondary texture के बारे में हम लोग को जानना है अलग-अलग तरह के texture के बारे में जानना है उसका बनावट के बारे में जानना है RMS value क्या होता है यह सब value के बारे में हम लोग को find out करना है तो यह हम लोग surface finish वाला में पढ़ेंगे उसके बाद इसमें एक चीज और दे दिया है coordinate measuring machine जिसको short में CMM भी बोला जाता है coordinate measuring machine यह आपका coordinate से measure करता है linear measurement करता है, angular measurement करता है तो इस machine के बारे में भी हम लोग को जानना है कि CMM है, CMM कैसे काम करता है और किस तरह का CMM है आपका cantilever type का CMM है या bridge type का CMM है अलग-अलग type का CMM machine होता है तो उसके बारे में हम लोग details रूप से चर्चा करेंगे कि क्या-क्या इसमें पढ़ना है, कैसे हम लोग को पढ़ना है अस्टाइलूस क्या होता है कहाँ पर बर्क्पिस को रखेंगे कैसे हम लोग measurement लेंगे तो यह आपका computer से जुड़ा हुआ राता है चिक है, coordinate से measure करता है तो यह आपका जब यहाँ तक आप पढ़िएगा coordinate measuring machine तो यह आपका पहला unit जो है वो आपका खतम हो जाएगा उसके बाद second unit में हम लोग आएंगे second unit में जो हम लोग को पढ़ना है वो आपको किसके बारे में पढ़ना है transducer and restraint gauge के बारे में पढ़ना है सबसे पहले transducer transducer का simple meaning जदी हम लोग देखें तो sensor को ही transducer बोला जाता है sensor का मतलब क्या हता है कि non electrical form के energy को electrical form के energy में convert करता है बदलता है जैसे simple आप mobile यूज करते हैं phone यूज करते हैं na mobile तो mobile cell phone में क्या करते हैं आप बोलते हैं hello तो hello जो है वो आपका दूसरा साथी तक hello नहीं जाता है वो आपका किस में convert हो जाता है एक transducer और receiver लगा हुआ रहता है तो transducer और receiver जो होता है वो आपका क्या हो गया एक तरह का transmitter और आपका receiver लगा हो रहता है ये दोनों क्या है दोनों आपका क्या है दोनों जो है वो आपका transducer है types of transducer है जिसमें आपका transmitter क्या करेगा आप यहां से hello बोलें तो उसको electric form में आपका non electric form में जो आवाज था उसको electric form में convert किया और उसको transmit किया और transmit करने के बाद वहाँ जो रिष्टी भर है वो आपका electrical form की energy को फिर से non electrical form में change किया और उसको भी hello सुनाई दिया तो इस पे हम लोग transducer पे अलग अलग type का transducer जो है उसके बाद 2.2 है इसमें दो ही unit है 2.2 में measurement of force, torque and pressure इसमें हम लोग अलग type से force को measure करने के लिए torque को measure करने के लिए तीनो तरह के measure करने के लिए instrument के बारे में पढ़ेंगे जैसे force measure करने के लिए यह आपका spring balance लगा हुआ है यानि कि force measure कर रहा है कि इसमें कितना force लग रहा है तो वो आपका spring balance यह आपको पढ़ना है कैसे यह काम करता है किस principle पर काम करता है कैसे यहां पर marking दिया गया है एक तरफ newton में और एक तरफ gram में दिया हुआ है तो इसको हम लोग समझेंगे कैसे काम करता है इसके अंदर क्य है उसको भी हम लोग समझेंगे कि कैसे इस बाग काम हो रहा है प्रेसर measurement करने उसके वाट टॉर्क मेजरमेंट का है टॉर्क मेजरमेंट में क्या होता है dynamometer का इस्तेमाल करते हैं और तो टॉर्क मतलब का हो गया क्या जैसे गाड़ी में आप खरीदने जाएगा तो आपको टॉर्क बताया जाता है तो पावर को कैसे हम लोग निकालते हैं, कैसे हम लोग find out करते हैं, तो पावर को निकालने के लिए आपके पास चाहिए एक dynamometer, ठीक है, तो प्रॉनी brake dynamometer होता है, hydraulic dynamometer होता है, तो जो भी dynamometer है, जो यहाँ फिगर लगा हुआ है, यह dynamometer है, hydraulic वाला, यह आपका प्रॉनी brake dynamometer है, यहां पे हम लोग load जो है वो apply करते जाते हैं, load apply करते जाते हैं, तो इसको क्या करता है, इसको compress करके, इसको कितना load तक यह आपका चल रहा है, घुम रहा है, rotate हो जाए, या किस load पे यह आपका रूप गया, उसके इसाथ से थोड़ा सा, छोटा सा calculate करते हैं, और हम लोग के पा यहां तक आप जदी पढ़ते हैं, तो दूसरा unit भी आपका समाप्त हो जाएगा, pressure measurement करने के लिए, make load gauge का इस्तेमाल किया जाता है, यह figure जो लगाया हुआ है, make load gauge है, कैसे make load gauge काम करता है, किस तरह से इसमें pressure measurement करते हैं, उस पे हम लोग चर्चा करेंगे, आगे के class में, ठीक graduated, मतला होता है linear variable differential transducer, तो LVDT का यह formula है, जैसे आपका displacement measure करने के लिए, nutr máxim common nature करने के लिए, it is called Director at the Faculty at the Call, कीट है उस पे हम लोग चर्चा करेंगे और ये भी आपका एक एलेक्टिकल टाइप का ये सब टॉपिक है दूसरा और दूसरा यूनिट और आपका ये दूसरा में पूरा नहीं 2.1 वाला और ये 3.1 वाला में थोड़ा सा ये आपका आएगा उसके बाद ये इसी को मुख अगला यूनिट में हम लोग को तीसरा यूनिट का नहीं 3.2 में मिसलेनियस मेजर्मेंट के बारे में पढ़ना है मिसलेनियस मेजर्मेंट के बारे में पढ़ना है तो मिसलेनियस मेजर्मेंट में हम लोग को अस्ट्रेन गेज के बारे में पढ़ना है यहां पर अस्ट्रेन करना है तो उसके लिए हम लों सा實ral करते हैं लेक्टोमिठ लेक्टोमिटर को किसी भी चीज का density मेजर कर सकते हैं तो उसके लिए हम लोग को कौन सा इंस्टूमेंट यूज करना पड़ेगा वोक्टर लेकर के आता है ना कान में आला लगाता है और उसके बाद यहाद में बला चिपका देता है और इस एसमें प्रेस करके और इसमें मेजर करता है कि कितना आहिए . अस्ती बाई 120, जो भी आपका blood pressure है, तो उसमें हम लोग समझेंगे कि blood pressure कैसे major किया जाता है, उसके लिए कौन सा सिफ गेमो मैनोमीटर मसीन है, इस पे हम लोग कैसे काम करते हैं, क्या principle, internal principle क्या है, सिधानत क्या है इसका काम करने का, उसके बारे में हम लोग इसमें समझेंगे उसके बाद पिर अगला जो आपका unit आएगा, चौथा unit आएगा, चौथा unit बड़ा लाजवाब unit है, limit fit and tolerance के बारे में जानना है, जैसे limit fit और tolerance के बारे में हम लोग जब manufacturing भी पढ़ रहे हैं तो उसमें हमने आपको details में बहुत बताया होगा, details में तो नहीं गहें थे, कि आ आप जदी कोई चीज बनाते हैं, जैसे 10 mm का length का आपको कोई object बनाना है, तो exact 10 mm का बनाना बड़ा मुस्किल काम होता है, उसमें थोड़ा बहुत आगे पीछे होता है, तो उसके लिए हम लोग क्या देते हैं, tolerance का मतलब क्या हो गया, कि जो आपका basic size है, उस basic size में आप permissival variation दे दिये, मतलब कुछ छूट दे दिये, permit दे दिये, variation करने के लिए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग tolerance बोलते हैं, क्या बोलते हैं, different type का tolerance हो जाता है, मतलब 3 तरह का tolerance होता है, एक आपका unilateral tolerance, bilateral tolerance और fundamental tolerance, ये तीनो तरह के tolerance के बारे में समझेंगे, तीनो को कैस लिखा जाता है, कैसे हम समझेंगे कि कौन सा tolerance है, unilateral tolerance कौन सा है, bilateral tolerance कौन सा है, fundamental tolerance कौन सा है, इस सारी चीजों को हम लोग समझेंगे, उसके बाद आपका आता है limit, limit में आपका upper limit क्या है, lower limit क्या है, तो इसको बारे में हम लोग समझेंगे, मतलब job को बनाना जो है, बड़ा स आपका होता है कैसे ये fit होगा मतलब आपका force fit होगा sliding fit होगा push fit होगा clearance fit होगा running fit होगा अलग अलग तरह का fit से इसमें आता है तो उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे fit के बारे में उसके बाद ये आपका 4.1 जो है वो आपका समाप्त हो जाएगा और उसके बाद हम लोग जाएंगे 4.2 में और इसमें भी हम लोग को बात करना है किसमें एंगुलर मेजर्मेंट में एंगुलर मेजर्मेंट में आपका किसके बारे में फिर से ओसी के बारे में पढ़ना है किसके बारे में तो आपका युनिवर्सल बेवल प्रोटेक्टर के बारे में जानना है साइन फिगर दिख रहा होगा, यह आप का bolt का figure दिख रहा है, nut नहीं है, यह क्या है, bolt है, हमने आपको बार-बार बार बड़ता है, यह bolt है, nut नहीं है, तो nut में आपका क्या क्या किया होए, यह जो गुना काटा हुआ है, जिसको गुना आप बोलते हैं, यह thread है, इसको हम लोग technical bud मे क्या बोलते हैं thread बोलते हैं तो thread में आपका भी बहुत सारा terminology आता है जैसे आपका major diameter क्या होता है minor diameter क्या होता है effective diameter क्या होता है pitch क्या होता है lead क्या होता है आपका number of start क्या होता है multi start thread क्या होता है single start thread क्या होता है यह सारी बातों पे हम लोग screw thread measurement में सिंखेंगे, समझेंगे कि इसका आपको जानकारी होगा कि screw thread में क्या-क्या चीजें होता है, lead क्या है, pitch क्या है, major diameter क्या है, minor diameter क्या है, effective diameter क्या है, समझें, crest क्या होता है, root क्या होता है, यह सब चीज के बारे में आपको जनकारी मिलेगा यहाँ पे और उसके बाद screw thread measurement करने के लिए screw thread micrometer जो first वाला figure में हम लोग देखे थे शुरुवात वाला में उसी को यहाँ पे फिर से details में पढ़ना है कि screw thread micrometer कैसे काम होता है उससे हम लोग कैसे measurement लेते हैं ठीक है उसके बाद यह unit आपका खतम हो जाएगा और उसके बाद हम लोग आ जाएंगे fifth unit में fifth unit जो है यानि कि metrology का यह last unit है gear measurement and testing मतलब जब आप gear बनाते हैं तो gear में gear के terminology के बारे में हम लोग को जाना है gear के terminology में क्या होता है जैसे उसमें भी आपका Twitter cut outta रहता है तो उसमें भी है फारी मिजेंए म माइन लोग का यह आप का पिच चकट करने के लिए यानि कि चरकल डायामीटर चक करने के लिए हम लोग यह इंस्टुमेंट इंज करते हैं इसको हम लोग लग बोलते हैं बारनियर अपका सिल रहा यह स्किल यह वाला इम्रे Janine करता है जैसे आपका यह इसी तरह से आगला प्रती जो है यह पर इसे पर आपका थीथ कर दिया कि इतना ही दूरी पे जा कि इसका thickness major करना है इतना ही दूरी पर तो यह वला आपका यहां पर fix कर दिए यह वला यह वला fix कर दिए तो यह आपका यहां पर बट होगा है अगला में भी उतना ही distance पर यह जाकर करके तो यह आपका क्या होता है gear tooth barnier, gear tooth barnier कैसे काम करता है इसके details में हम लोग जाएंगे किस material का बना हुआ रहता है कैसे हम लोग reading लेंगे इस सारी बातों पर आपको चर्चा करेंगे हम लोग और आपको जानकारी मिलेगा यह आप पढ़िएगा तो 5.1 खतम हो जाएगा और 5.2 जो है machine tool testing के बारे में पढ़ना है machine tool testing के बारे में आप फिरंगेट नहीं में आपको एक 받아 का फिगर लगाया में आपका सर्कूलर पूरा है की नहीं यह सब करना है यह सब taraf को समझना है machine tool testing में और जब आप यहां तक पढ़ते हैं तो आपका जो metrology and measurement, measurement and metrology का जो आपका syllabus है वो syllabus आपका क्या हो जाएगा, the end हो जाएगा और उस समय फिर आप paper की तैयारी पूरा हो जाएगा, उसके बाद फिर हम लोग बरमास जो चलाते हैं, objective चलाते हैं, यह सब जो revision का class चलता है, वो सारी class आपको मिलेगा और उसके बाद यह आपका syllabus जो है complete हो गया, आप और ली एक तरह से subject के बारे में समझ गये हैं, क्या हो रहा है subject में, क्या-क्या बारे में हम लोग को पढ़ना है, यह syllabus discuss करने से आपको फायदा यह मिलता है, कि आपके अंदर एक curiosity, curiosity मतलब जानने की भावना उत्पन होता है, कि हमको क्या इस subject में जानने को मिलेगा, और जब आपके अंदर यह जानने की भावना उत्पन हो गया, तब आप उस subject में interest जगाते हैं, और आप बेहतर जो है, उस subject में करना शुरू करते हैं, तो मिलते हैं हम लोग अगले class में, तब तक के लिए thank you, बाई बाई, जय हिन, जय भारत